Hello everyone, TGT PGT की सीरीज़ की आज की हमारी ट्वेल्थ वीडियो है, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने जा रही है, क्योंकि कोई भी टीजीटी पीजीटी का एग्ज़ाम किसी भी स्टेट का हो, उस पेपर में rank से रिलेटेड क्वेश्चन हमेशा पूछा ही जाता है। और rank का कितना यूज़ होता है ये आप लोग जानते हैं, क्योंकि ये ग्रेजुएशन और पो-, पोस्ट ग्रेजुएशन में आपने RANK OF A MATRIX के बारे में पढ़ा हुआ है। तो आज हम rank के बारे में पढ़ेंगे कि मैट्रिक्स की rank क्या होती है और इस पे बेस्ड, इससे रिलेटेड जो मेन मेन पॉइंट्स हैं जो, जो आपको याद रखने हैं वो भी हम पढ़ेंगे। और इसकी अगली वीडियो में हम इस पे बेस्ड जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं उन पे फोकस करेंगे। ठीक है, तो rank पढ़ने से पहले, किसी भी मैट्रिक्स के rank पढ़ने से पहले हमें माइनर के बारे में उसका जानकारी होनी चाहिए। माइनर की डेफिनेशन लिखी हुई है, देखिए, if A I J is a matrix of order m by n, m by n की कोई भी एक मैट्रिक्स आपको दी है ऑर्डर की, then determinant of square sub matrix of A of order r is known as r road minor of A. इसका क्या मतलब है, सारी पिक्चर आपको एक एग्जांपल से क्लियर हो जाएगी। अगर मेरे पास एक मैट्रिक्स है 1 2 4 5 7 11, इस मैट्रिक्स का ऑर्डर अगर हम देखें तो ऑर्डर है टू बाई थ्री। अगर इस मैट्रिक्स में मुझे वन रोड माइनर्स निकालने हैं ए के, तो वो क्या-क्या हो सकते हैं। देखो क्या बोल रहा है, determinant of a square sub matrix of A. कितनी रोज लेनी है, एक, एक ही रो लेनी है और उसका डिटर्मिनेंट। तो ये पहला वाला एलिमेंट अगर मैं कंसिडर करूं इसका डिटर्मिनेंट वन, ये ले लूं, ये टू, ये फोर, फाइव, सेवन, इलेवन। तो ये जो सिक्स बने हैं ये क्या है, वन रोड माइनर्स हो गए इसके। अगर मुझे टू रोड माइनर्स निकालने हैं ए के, तो वो क्या-क्या पॉसिबल है, वो है टू रोड में आपको क्या लेना है, रोज दो लेनी है, ठीक है, तो वन टू फाइव सेवन इसका डिटर्मिनेंट। रो मुझे दो लेनी है और कॉलम तीन में से कोई भी दो एट ए टाइम लेने हैं, क्योंकि दो रो और दो कॉलम का मुझे सब मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकालना है। तो ऐसे क्या हो सकता है, और वन फाइव फोर इलेवन, और क्या हो सकता है टू सेवन फोर इलेवन। तो इनको अगर आप सॉल्व करेंगे, seven minus ten minus three, eleven minus twenty minus nine और twenty two minus twenty eight minus six. ठीक है, तो आई थिंक माइनर आपको समझ में आया होगा कि किसी भी एम बाय एन ऑर्डर की मैट्रिक्स का अगर आपको एन रोड माइनर या आर रोड माइनर निकालना है तो आपको आर, कोई भी आर रोज लेनी है और कोई भी आर कॉलम्स उसमें से सेलेक्ट करके एक सब मैट्रिक्स बनानी है और उसका क्या निकाल लेना है, डिटर्मिनेंट। ठीक है, तो इसका यूज होता है मैट्रिक्स की rank निकालने के लिए। आइए rank के बारे में पढ़ते हैं। Rank क्या होती है? Rank क्या है? A non negative integer R is rank of a matrix A M by N. इसको हम डिनोट करते हैं rank are या रो ए से। इफ, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है rank के, ये डायरेक्टली एमसीक्यू में भी पूछा जाता है सीधे सीधे डेफिनेशन को। तो दो पॉइंट्स क्या क्या हैं इसमें, there exist a non singular sub matrix of A of order R, that is a non vanishing minor of A of order R. All submatrices of A of order R plus 1 or more, if they exist, are singular. देखिए बहुत सिंपल से स्टेटमेंट की फॉर्म में आपको मैं समझा रहा हूँ। कोई आपको मैट्रिक्स दी है, उसका ऑर्डर है एम बाई एन, ठीक है, तो इस मैट्रिक्स की rank अगर आर निकल के आ रही है तो वो कैसे निकल के आएगी? आर ऑर्डर का कोई ना कोई माइनर आपको, आर ऑर्डर का कोई ना कोई सब मैट्रिक्स ऐसी मिलेगी। आर ऑर्डर का मतलब आर बाय are की, आर बाय are की कोई भी सब मैट्रिक्स ऐसी मिलेगी जिसका डिटर्मिनेंट क्या आ रहा होगा, नॉन जीरो आ रहा होगा। क्लियर? और दूसरा पॉइंट क्या है, अब आर से बड़ा अगर आप कोई भी माइनर अगर लेंगे या आर से बड़ा कोई भी सब मैट्रिक्स इसकी उठाएँगे तो उसका डिटर्मिनेंट जीरो आएगा। ठीक है, जैसे फिर और अच्छे से समझिए आप इसको। एक मैट्रिक्स मैंने ली है A one one, A one two, A one three, A two one, A two two, A two three, A three one, A three two, A three three. कितना ऑर्डर है? थ्री बाई थ्री। अभी फिलहाल मैंने स्क्वायर मैट्रिक्स ली है, स्क्वायर मैट्रिक्स के अलावा भी मैट्रिसेस आप ले सकते हैं। तो सपोज मैंने इस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट निकाला और वो आया जीरो।
ठीक है, अब मैंने इसके टू रोड सब मैट्रिसेस निकाली, तो वो टू रोड कैसे निकालोगे अभी मैंने आपको बताया था। आपने ये चार एलिमेंट्स ले लिए और इसका डिटर्मिनेंट निकाला, सपोज जीरो आ गया। फिर ऐसे आपने ये चार ले लिए, कोई भी चार आप ऐसे वन बाय वन उठाते रहें तो आपको एक डिटर्मिनेंट इसका क्या मिल गया, नॉन जीरो मिल गया। ऐसे ही सॉल्व करते करते तो कितने ऑर्डर का डिटर्मिनेंट या कितने ऑर्डर की सब मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट जो है वो नॉन जीरो आ रहा है यहाँ पे, वो है टू बाई टू का। तो जिस ऑर्डर पे जाकर के इसका डिटर्मिनेंट सब मैट्रिक्स का नॉन जीरो आ जाएगा, वही इस मैट्रिक्स की क्या हो जाएगी, rank हो जाएगी, जिसको हम रो ए से डिनोट करते हैं। तो इस केस में इसकी rank कितनी हो जाएगी, टू। क्लियर? तो इसमें दूसरा पॉइंट क्या था, दूसरा पॉइंट ये कह रहा है कि टू are से बड़ी जितनी भी मैट्रिसेस हैं वो सब सिंगुलर होंगी। मतलब अगर मैं टू से बड़े ऑर्डर की इसकी सब मैट्रिक्स बनाऊंगा तो वो क्या है, थ्री बाई थ्री की बन जाएगी। टू से बड़ी, तो वो मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट क्या आ रहा होगा, जीरो आ रहा होगा। तो सीधा सीधा एक लाइन में अगर मैं rank को डिफाइन करूं तो किसी भी मैट्रिक्स की rank वो एक ऐसा इंटीजर होगा जिस ऑर्डर का जो डिटर्मिनेंट है वो नॉन जीरो आ रहा होगा, उससे ऊपर के जितने भी ऑर्डर के डिटर्मिनेंट आप लेंगे वो जीरो आ जाएंगे। ठीक है, अगर कोई मैट्रिक्स है उसका ऑर्डर है फाइव बाई सिक्स, तो इसकी rank मैक्सिमम कितनी हो सकती है, थोड़ा ध्यान से समझिएगा आप। इसमें रोज कितनी है फाइव और कॉलम्स कितने हैं सिक्स, और मैंने आपसे बोला कि आपको उसका डिटर्मिनेंट निकालना है, तो determinant five by six matrix का तो निकाल ही नहीं सकता, क्योंकि डिटर्मिनेंट किसका निकलता है, स्क्वायर मैट्रिक्स का निकलता है। तो इसकी सबसे बड़ी सब मैट्रिक्स जो स्क्वायर हो वो कितने ऑर्डर की बनेगी, फाइव बाई फाइव की मैक्सिमम बनेगी, उससे बड़ी नहीं बन सकती। तो पहले आप फाइव बाई फाइव जो इसके सब मैट्रिक्स है वो बनाएंगे, वो सारी की सारी सब मैट्रिसेस को आप चेक करेंगे कि क्या वो जीरो आ रही है या नॉन जीरो आ रही है। अगर सारी फाइव बाई फाइव की सब मैट्रिसेस जीरो आ गई फिर आप उससे नीचे ऑर्डर की ओर बढ़ेंगे। अगर फोर बाई फोर में कोई एक सब मैट्रिक्स जो है वो उसका डिटर्मिनेंट नॉन जीरो आ गया तो इस मैट्रिक्स के rank कितनी हो जाएगी, फोर। क्लियर? क्वेश्चंस कैसे आते हैं वो हम अगली वीडियो में देखेंगे, कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर्स में। तो किसी भी मैट्रिक्स में अगर उसका ऑर्डर एम बाय एन है तो मैक्सिमम उसकी rank कितनी हो सकती है। जैसे यहाँ पे मैंने आपसे बोला फाइव बाय सिक्स अगर ऑर्डर है तो मैक्सिमम इसकी rank कितनी हो सकती थी, फाइव। फाइव से बड़ी इसकी सब मैट्रिक्स बनेगी नहीं, तो एम बाय एन में जो छोटा होगा वो उस मैट्रिक्स की मैक्सिमम rank हो सकती है या फिर उससे कम ही होगी। जैसे एक एग्जांपल और देखें हम, सिक्स बाय सेवन है अगर कोई मैट्रिक्स, इसकी मैक्सिमम rank कितनी हो सकती है जो इन दोनों में मिनिमम होगा, सिक्स। ठीक है, नाइन्टी नाइन बाय फाइव हंड्रेड कोई मैट्रिक्स है तो इसकी मैक्सिमम rank कितनी पॉसिबल है, नाइन्टी नाइन, उससे बड़ी rank इसकी नहीं हो सकती, उससे कम ही होगी या नाइन्टी नाइन होगी। ठीक है, पहला नोट आपको याद रखना है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये पहला वाला एमसीक्यू में डायरेक्टली पूछा जाता है। जीरो मैट्रिक्स की rank क्या होगी, जीरो, क्योंकि इसमें तो आपको जब जीरो मैट्रिक्स को क्या अगर आप स्क्वायर सब मैट्रिक्स निकालेंगे और उसका डिटर्मिनेंट निकालेंगे वो जीरो ही आना है, तो ये याद रखिएगा आप। अगर कोई भी नॉन जीरो मैट्रिक्स है तो उसका उसकी rank जो है वन या वन से बड़ी ही आएगी। जैसे नॉन जीरो में आपने one zero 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 ऐसे कोई मैट्रिक्स ले ली, नॉन जीरो है क्योंकि आपका एक एलिमेंट इसमें नॉन जीरो है। तो इसमें जब आप इसका ऑर्डर कितना है थ्री बाई थ्री, तो इसका थ्री बाई थ्री का डिटर्मिनेंट निकालेंगे तो वो जीरो आ जाएगा। जब आप टू बाई टू को लेंगे, जैसे इसको लिया ये भी जीरो आ जाएगा, ये भी जीरो आ जाएगा, तो टू बाई टू के केस में भी सारे के सारे डिटर्मिनेंट जीरो आ जाएंगे। तो इसकी rank ना तो थ्री है ना ही टू है। अब आप वन ऑर्डर का जब इसका सब मैट्रिक्स बनाएंगे तो जो पहला एलिमेंट लोगे तो वो क्या आ जाएगा, नॉन जीरो, वन रोड वाला जो मैंने लिया है ये नॉन जीरो आ गया, तो इसका मतलब इसकी rank वन होगी। तो आपको याद रखना है कि कोई भी नॉन जीरो मैट्रिक्स अगर आप लेंगे तो उसकी rank मिनिमम वन होगी या उससे बड़ी हो सकती है। ठीक है, अगला, किसी भी मैट्रिक्स का जो rank ए है वो उसके ट्रांसपोज की rank के बराबर होती है। ये पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। किसी भी मैट्रिक्स की rank और उसके ट्रांसपोज की rank बराबर होती है। किसी भी मैट्रिक्स का कॉन्जुगेट और उस मैट्रिक्स की rank दोनों की rank इक्वल होती है। ए थीटा हमने पिछले वीडियो में पढ़ा था। ए थीटा क्या होता है, ए ट्रांसपोज कॉन्जुगेट। ठीक है, तो किसी भी मैट्रिक्स का कॉन्जुगेट का ट्रांसपोज करके आप rank निकालो या डायरेक्टली ए की rank निकालो तो दोनों क्या आएंगी, इक्वल आएंगी। और सेवेंथ पॉइंट क्या है कि किसी भी नॉन जीरो स्केलर को अगर आप ए से मल्टीप्लाई करें, अब जाकर के उसकी rank निकालें या डायरेक्टली हम सीधे ए की ही rank निकाल लें, ये दोनों rank क्या आएंगी, इक्वल आएंगी। ठीक है, तो I hope ये rank आपको क्लियर हुआ होगा। हम नेक्स्ट वीडियो में इस पे बेस्ड जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं वो करेंगे। तो rank क्या था, किसी भी मैट्रिक्स की सबसे बड़े ऑर्डर की वो सब मैट्रिक्स जिसका डिटर्मिनेंट क्या आना चाहिए, नॉन जीरो आना चाहिए, वही उस मैट्रिक्स की क्या होगी, rank होगी। ठीक है, तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो के साथ।